नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल द Retail Investor में। गाइस, tata chemicals के क्वार्टर थ्री के नंबर्स आ चुके हैं। कैसे रहे हैं नंबर्स, चलिए देखते हैं। और नंबर करोड़ में है तो ज़्यादा परेशानी नहीं होगी, तो सीधा लेके चलता हूँ आपको रिजल्ट की तरफ। देखिए, इनकम में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस देखेंगे 4148 करोड़ का बिजनेस हुआ है, जो पिछले क्वार्टर में 4239 करोड़ था और एक साल पहले 3141 करोड़, यानी year on year more than 30% की जंप है, बट क्यू ऑन क्यू आप बेसिस पे आपको यहाँ गिरावट देखने को मिलेगी। बात करें अदर इनकम की, 37 करोड़ रहा है, जो पिछले क्वार्टर में 60 करोड़ था। और जब हम इन सबको जोड़ेंगे तो जो टोटल इनकम निकल के आएगी दोस्तों वो है 4185 करोड़ रुपीस। और आप देखें तो एक क्वार्टर पहले दोस्तों ये 4299 करोड़ थी और एक साल पहले 3180। तो ईयर ऑन ईयर देखेंगे तो ये रिजल्ट बहुत अच्छा लगेगा, बट क्वार्टर ऑन क्वार्टर आपको थोड़ी गिरावट है। अब चल के देखते हैं भाई खर्चों का क्या हाल चल रहा है। तो एक्सपेंसेस में देखेंगे कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम्ड, तो अगर आप कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम देखेंगे तो यहाँ 767 करोड़ रुपीस का रहा है, जो पिछले क्वार्टर में 770 करोड़ था और एक साल पहले 613 करोड़ था। भाई अगर बिजनेस इतना भयंकर बढ़ेगा तो खर्चे तो आपके बढ़ेंगे ही। बात करें दोस्तों चेंज इन्वेंटरी की, तो इस बार पॉजिटिव 186 करोड़ रहा है, जो पिछली बार नेगेटिव 95 करोड़ था। पावर एंड फ्यूल 901 करोड़ रुपए, ये थोड़ा ज़्यादा हो गया है, जो पिछली बार में 732 करोड़ था। बात करें डेप्रिसिएशन और अमोर्टाइजेशन एक्सपेंस की, तो ये इस बार 227 करोड़ रहा है, जो पहले 218 करोड़ था। अदर एक्सपेंस 687 करोड़ एग्जैक्टली सेम रहा है पिछली बार की तरह। और जब हम सारे एक्सपेंसेस को जोड़ेंगे तो 3560 करोड़ आपको दिखेंगे, जो पिछले क्वार्टर में 3623 करोड़ थे। यानी खर्चे शायद तक जो थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिली है उसे मेकअप कर लें। और हम चलते हैं यहाँ पे और आप पाएंगे कि भाई total, total comprehensive income for the period इस बार की क्या निकल के आई है। तो देखिए नीचे चलते हैं और हम देखते हैं total comprehensive income for the period अगर आप देखेंगे तो इस बार 139 करोड़ की रही है दोस्तों, जो पिछले क्वार्टर में 1543 करोड़ थी। ठीक है, तो यहाँ पे ये होता हुआ दिखाई दे रहा है। और जब बात करें हम ईपीएस की दोस्तों, ईपीएस की, तो ये चौबीस दशमलव छः पाँच से घट के पंद्रह दशमलव तीन पाँच में आ गए। ठीक है, यानी कि आप देखिए ये जो था ना दोस्तों यहाँ पर ये कि भाई गेन और लॉस, तो यहाँ 286 का लॉस हुआ है, जो पिछले क्वार्टर में 863 का प्रॉफिट था। ठीक है, अदर इनकम नेट टैक्स के कारण, तो यही कारण है कि इसमें इतनी गिरावट हुई है। मुझे लगता है कल शायद आपको एक गिरावट इसमें देखने को मिले। तो यदि आपको ये एनालिसिस पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। यहाँ तक जुड़े रहे इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।